तो फ्रेंड्स, पालक तो हम रोज़ाना खाते हैं। क्या आपने पालक की कभी नई रेसिपी बनाई है जो खाने में टेस्टी हो और बन के जल्दी तैयार हो जाती हैं? अगर आप एक बार इस रेसिपी को बना लोगे तो सप्ते में चार बार इसे ही बनाओगे। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं इसे बनाना। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 50 ग्राम पालक लिया है। इसे हम अच्छे से धो लेंगे और धोने के बाद हम इसे बारीक से काट लेंगे और काटने के बाद इसे हम साइड में रख देंगे। इसका यूज़ हम बाद में करेंगे। अब मैंने यहाँ पे एक उबला हुआ आलू लिया है, इसे हम अच्छे से मैश कर देंगे। आप चाहो तो इसे ग्रेट भी कर सकते हो, बस इसके अंदर कोई गुठली नहीं रहनी चाहिए। आप चाहो तो इस रेसिपी के अंदर कच्चे आलू का भी यूज़ कर सकते हो। आलू को मैश करने के बाद इसे हम एक बड़े बर्तन में निकाल लेंगे। हमने जो पालक काट के रखा है वो डाल देंगे और साथ में कुछ मसाले डालेंगे। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे, आधा चम्मच कच्चा जीरा और आधा चम्मच सौंफ डाल देंगे, चुटकी भर हींग डालेंगे और साथ में दो छोटी चम्मच हम यहाँ पे बेसन डालेंगे। बेसन की जगह आप सूजी या फिर Gehu ke aate का भी यूज़ कर सकते हो। इन सभी चीज़ों को हम आलू में अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो फ्रेंड्स, मैं आपको याद दिला दूँ कि अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक गोल बना के तैयार करेंगे। गोल को हम ना तो ज़्यादा गाढ़ा रखेंगे और ना ही ज़्यादा पतला। गोल हमारा इस तरह से होना चाहिए। ये हमारा बनके तैयार है, इसे हम साइड में रखेंगे। यहाँ पर मैंने सुबह के बचे हुए दो पराठे लिए हैं, इसकी जगह आप रोटी भी ले सकते हो। इसका हमें इस तरह से रोल बनाना है और इसके हम पीस कट कर देंगे। तो फ्रेंड्स, हमारे घर में तो रोटी बच ही जाती है, तो क्यों ना हम रोटी का इस तरह से नाश्ता बनाएं। पीस कट करने के बाद एक बार फिर से हम इनको बीच में से इस तरह से काट लेंगे। तो ये हमारे ज़्यादा ना तो बड़े और ना ही ज़्यादा छोटे पीस बनके तैयार हो चुके हैं। यहाँ पे मैंने तेल को गर्म होने के लिए रख दिया है। अब हमने जो गोल बनाया है वो लेंगे और रोटी का पीस उठाकर इसके अंदर अच्छे से डिप कर देंगे। और तेल को हमें पहले हाई फ्लेम पर गर्म करना है और इन पीस को फ्राई करते समय गैस की फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर ही इन्हें उलटते पुलटते हुए अच्छे से क्रिस्पी होने देंगे। इन्हें फ्राई होने में दो से तीन मिनट का टाइम लगेगा। इनका कलर पूरी तरह से चेंज हो चुका है, यानी कि ये बनके तैयार है। इसी तरह से हम सारा नाश्ता बना के रेडी कर लेंगे। तो ये लीजिए फिर सिर्फ दो रोटी में ढेर सारा नाश्ता बनके तैयार हो चुका है। ये बहुत ही क्रिस्पी बनके तैयार हुआ है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी है ये। इन्हें आप बना के सुबह शाम की चाय के साथ भी खा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको कैसे लगे मेरी आज की रेसिपी? अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.